मद्य प्रदेश की संस्क्रितिक और अध्योगिक राज़धानी इंदौर ना सिर्फ केवल मद्य प्रदेश बलकि भारत की सबसे खुबसूरत जगाओं में से एक है भारत के इस खुबसूरत चहर में आपको एतिहासिक धरोहने तो देखने को मिलेंगी ही लेकिन उसके अलावा अगर आप खाने के दिवाने है तो इंदौर से बहतरीन खाना शायद यापको कहीं और मिलेगा तो चलिए दोस्तों चलते हैं इंदौर शाहर के सफर पे हमारे साथ और वर्च्वल टूर के साथ साथ हम आपको complete information भी देंगे कि आप यहां कैसे आ सकते हैं, यहां कहां कहां रुख सकते हैं, यहां कहां कहां घूम सकते हैं और यहां आने का सबसे बहतरीन वक्त क्या रहेगा और साथ ही वीडियो के एंड में हम आपको complete tour information भी देंगे कि आप कितने दिन का trip यहां के लिए plan करें और वो कैसे कर सकते हैं लेकिन उससे पहले दोस्तों अगर आपने हमाय चैनल को अभी तक subscribe नहीं किया है तो इस वीडियो को लाइक करके इस चैनल को subscribe जरूर कर ले और साथ ही notification वाला bell icon भी दबा दे ताकि जब भी हम अगली वीडियो डाले तो उसका आपको notification जरूर मिल जाए दोस्तों वो अक्सर कहा जाता है ना कि असली मज़ा मन्जिल का नहीं सफर का होता है तो चलिए दोस्तों चलते हैं इस इंदौर के खुबसूरत सफर में हमारे साथ मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल से इंदौर लगबख 193 किलोमेटर की दूरी पे स्थित है और यहां आने के लिए आपको भारत के किसी भी कोने से डारेक्ट फ्लाइट मिल जाएगी वरना आप कनेक्टिंग फ्लेट लेके भी यहां तक आ सकते हैं अगर आप दिल्ली से इंदौर का सफर तैग कर रहे हैं तो आपको 3-4,000 रुपे तक की फ्लाइट मिल जाएगी बस आप एक बात का खास ख्याल रखें कि फ्लाइट की बुकिंग आप एक दो महीने पहले ही करा ले उस वक्त आपको फ्लाइट सस्ती पड़ेंगी और उसके अलावा अप इंदौर ट्रेन या फिर बस के सहारे भी आ सकते हैं दूसरा सबसे अच्छा तरीका इंदौर आने का ट्रेन से रहेगा इंदौर पहुंचने के लिए आप भारते किसी भी कोने से इंदौर तक की डिरेक्ट ट्रेन ले सकते हैं आपको दक्षिन भारत, राजिस्थान, पूर्वी भारत और उत्तर भारत हर जगा से इंदौर तक की डारेक्ट ट्रेंड मिल जाएगी 3rd AC का किराया 1100 रुपे तक रह सकता है और 1st AC का 2800 रुपे तक और दिली से इंदौर तक के सफर में आपको लगब बारा से तेरे घंटे का वक्त लगी जाएगा दोस्तों इसके अलावा आप इंदौर बस से भी आ सकते हैं लेकिन बस से आपको सफर थोड़ा टायरिंग और लंबा लगेगा तो हमारा सजेशन नहीं रहेगा या तो आप फ्लाइट या फिर ट्रेन का सहरा ले और अगर आपको वो चीज़ें कौस्टली लग रही है फिर आप बस का सहरा ले सकते हैं तो दोस्तों ये तो करली बात हमने कि आप इंदौर भारत के और कोनों से कैसे पहुंच सकते हैं तो अब बात कर लेते हैं कि इंदौर में आप कहां रुख सकते हैं इन दौर में रुकने के लिए हमारा सजेशन आपको ये रहेगा कि आप विजे नगर के आसपास ही होटल देखें वहाँ आपको बजट में और बहुत तरह के होटल मिल जाएंगे जैसे कि होटल को नार्क या होटल रॉयल पैलेस और विजे नगर में होटल लेने का सबसे अच्छा फाइदा ये है कि आपको लोकल साइट सिंग पॉइंट्स बहुत ही कम डिस्टेंस पे वहाँ से मिलेंगे होटल में चेक इन करने के बाद सबसे पहली जगा जिससे आप अपने इंदौर के ट्रिप में कवर कर सकते हैं वो है यहां का फेमस खाजराना मंदिर खाजराना मंदिर हिंदू देवता श्री गणेश जी को समरपित है और इसका नेरमाण अहिलिया भाई होलकर जी ने करवाया था इस मंदिर की सबसे खास बाते है कि अगर कोई श्रधालो सच्चे मन से यहाँ पे कोई इच्छा मांगे तो भगवान उसकी वो इच्छा जरूर पूरी करते है और खास कर बुद्वार और अविवार को तो आपको यहाँ पर भक्तों की बहुत बड़ी भीड़ देखने को जरूर मिलेगी तो दोस्तों अगर आप भी इंदॉर का ट्रिप प्लान कर रहे हैं तो खजराना मंदिर को अपने विश्लिस में जरूर डालें दूसरी जगा जिसे आप अपने इंदॉर के ट्रिप में कवर कर सकते हैं वो है चपन दुकान इंदॉर की चपन दुकान यहाँ के जाइके का लुट्फ उठाने के लिए सबसे बहतरीन जगा है और इसे हम इंदॉर का दिल भी कह सकते हैं सुबा 6 बजे से खुलने वाली ये दुकाने आपको शाम के 10 बजे तक खुली मिलेंगी और यहाँ पे आप हर तरीके के वेंजन का अनन्द ले सकते हैं अगर आप है एक स्ट्रीट फूड लवर तो आप यहाँ पे बहुत से वेंजनों का अनन्द ले सकते हैं जैसे की चार्ट, पापड़ी, खमन, ढोकला और इत्यादी इस जगह को कवर करने के बाद नेक्स्ट विस देस्नेशन जिससे आप अपने इंदौर के सफर में कवर कर सकते हैं वो है कमला नहरू जोलोजिकल पार्क जहां पहुँचने के लिए आप 56 से कैब या फिर आटो का सहारा ले सकते हैं या इंदौर घूमने का सबसे बहतरी तरीका ये रहेगा कि फर्स टे आप यहां पे बाइक या फिर स्कुटी रेंट पे ले सकते हैं जिसका किराया 500 से 1000 रुपे तक वेरी करेगा और उसके साथ आप पूरे इंदौर को बहुत ही असानी से घूम सकते हैं इंदौर स्थित कमला नहरू जोलोजिकल पार्क मद्यपरदेश का सबसे वड़ा जोलोजिकल पार्क है और इसकी सबसे खास बात यह है कि यहां पे आपको विभिन प्रकार की सांपों की प्रजातियां पंच्यों की प्रजातियां, नील गाए और चिंकारा देखने को मिलेंगी और इसके अलावा आप यहां पे दर्याई घडियाल और वाइट टाइगर, ब्लैक टाइगर को भी देख सकते हैं जो यहां के अकरशन का मुख्य केंदर है तो दोस्तों अगर आप भी इंदौर का ट्रिप प्लान कर रहे हैं तो कमला नहरुजोलोजिकल पार्क को अपनी विश्लिस में जरूर डालें और अगर आप परिवार के साथ यहां आ रहे हैं तो इससे बहतरीन जगा वक्त बिताने को आपको कहीं और शायद ही मिलेगी कमला नहरुजोलोजिकल पार्क कवर करने के बाद नेक्स्ट तो इससनेशन जिससे आप अपने इंदौर के ट्रिप में कवर कर सकते हैं वो है यहां का फेमस राजवाडा पैलेस राजवाडा पैलेस इंदौर के मुख्या अकर्शन केंद्रों में सबसे खुबसूरत जगाहों मैंसे एक है और इसकी सबसे खास बात ये है कि ये लगबग 200 साल पुराना है और आज भी आपको यहां पे बहुत खुबसूरत म्यूजियम देखने को मिलेगा इस महल की वास्तू कला, फ्रेंच, मराथा और मुगल शैली के कई रूपों वे वास्तू शैलियों का मिश्रण है और आज भी आपको इसकी खुबसूरत जलग यहां देखने को मिल जाएगी इंदोर शहर के बीचों बिस्थित रजवाड़ा महल को खुलकर राजाओं ने बनाया था और रजवाड़े का मतलब यह होता है जहां पे राजे रजवाड़े अपना रहने का स्थान रखते हैं आज भी आपको यहां के म्यूजियम में उस वक्त राजाओं के द्वारा इस्तमाल करने वाली चीज़ें देखने को मिलेंगी जैसे कि उनकी पुराने बर्तन, बंदूकें और साथ ही आपको छोटी कटपुतलियां भी यहां देखने को मिलेंगी रजवाड़ा महल कवर करने के बाद नेक्स देस्नेशन जिससे आप अपने इंदौर के ट्रिप में कवर कर सकते हैं वो है यहां का फेमस कांच मंदिर कांच मंदिर एक जैन मंदिर है जिसकी बाहर की दिवारें सफेद पत्थर से बनी है और अंदर की सारी दिवारों में आपको कांच देखने को मिलेगा बीशवी स्ताबदी में बनाएगए इस मंदिर में आपको भगवान महावीरा की मूर्ती देखने को मिलेगी कांच मंदिर को विजिट करने के बाद नेक्स डेस्नेशन जिससे आप इंदौर में कवर कर सकते हैं वो एक खुबसूरत लाल बाग फैलेस लाल बाग फैलेस इंदौर शहर के सबसे खुबसूरत महलों में से एक है और खान नदी के तट पे होने के कारण इसकी खुबसूरती में चारचान लग जाते हैं इस तीन मंदिला इमारत का निर्मान यहां के महराजा शिवाजी राव खोल करने करवाया था और आज भी इस महल को देखने के लिए देश विदेश से लाखो प्रयाटक आते हैं इस महल में आपको होलकर राजाओं की जीवन शैली की जलत सपर्ष रूप से देखने को मिलेगी और खास कर दोस्तों जब आप इस महल के टूर पे जाएंगे जिसके लिए आपको टिकेट 20 से 30 रूपे के आस्वास पड़ेगी तब आप यहाँ पे बहुत से कमरे भी देख सकते हैं जिन में आपको डाइनिंग हॉल या फिर वहाँ के प्राइवेट रूम्स भी देखने को मिलेंगे जो उस वब के राजाएं इस्तमाल करते थे लालबाग को विजट करने के बाद नेक्स तोइस देसिसनेशन जिससे आप इंदोर शहर में कवर कर सकते हैं वो है यहाँ का फेमल्स शराफा बजार इंदोर का शराफा बजार इंदोर ही नहीं बल्कि भारत के सबसे अनोखे बजारों में से एक है क्योंकि दिन को ये बाजार गेहनों का होता है जो रात को खाने के बाजार में बदल जाता है और अगर आप है एक फूडी तो आपको शराफा बाजार में हर तरह का खाना खाने को मिलेगा चाहे वो दही वड़ा, मेंदू वड़ा, साबुदाने की खिच्डी या फिर यहां के फेमस परांटे ही हूँ और इस बाजार की एक और खास बात ये है कि ये बाजार रात को 9-10 बज़े के आसपस खुलता है और ये लगबग दो या तीन बज़े तक चलता है और उस वक्त आपको यहां पे लगबग तीन से साड़े तीन हजार लोग एक वक्त में मिल जाएंगे और आपको चलना बे मुश्किल हो जाएगा और यही तो इस बाजार की खास बात है शेराफा बजार को घूमने के बाद नेक्स टूरिस टेस्नेशन जिससे आप इंदौर में कवर कर सकते हैं वो है पताल पानी वाटरफॉल जो इंदौर शेहर से लगबग 35 किलोमेटर की दूरी पे स्थित है इस वाटरफॉल में पानी लगबग 300 किलोमेटर की दूरी पे स्थित है और अगर आपको नेचर पसंद है तो इससे बहतरीन जगा शायद ही आपको इंदौर में मिलेगी और इन सभी जगाओं के अलावा आप इंदौर में ओम कलेशर मंदिर भी खूम सकते है और उसके अलावा सेंटर म्यूजियम और अन्पूर्णा टेंपल भी इंदौर की प्राइम डेस्नेशन्स में से है तो दोस्तों अगर आप भी इंदौर का ट्रिप प्लान करें तो इनी सभी लोकेशन्स को अपने विश्टिस में ज़रूर डाल लें तो दोस्तों अब बात करते हैं कि आप इंदौर का ट्रिप प्लान कैसे बना सकते हैं इंदौर घूमने के लिए आपको तीन से चार दिन बहुत होंगे दो दिन आप लोकल साइट सींग के लिए रख सकते हैं और एक दिन आप राला मंडल और ओम कलेश्वर टेंपल को विजट करने के लिए और उसके साथ ही आप अर्णपूर्णा टेंपल भी विजट कर सकते हैं और इस ट्रिप में आपको खर्चा लगबग 15,000 रुपे के आसपास आएगा जिसमें आपका स्कूटी का रेंड, होटल का रेंड और इन सबी जगां को घूमने का खर्चा रहेगा और इस जगा को विजट करने का सबसे बेस्ट टाइम अक्तूबर से मार्च के बीच में रहेगा जब यहाँ पे बहुत ही कम गर्मी होगी और मौसम बहुत ही शांदार होगा तो दोस्तों यह था हमारा खूब सूरत सफर इंदौर शहर का और अगर आपको हमारे वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेर ज़रूर कर दे और साथ ही हमाय चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें ताकि जब भी हम अगली वीडियो डालें तो उसका आपको नोटिफिकेशन ज़रू मिल जाए थेंक यू